ठीक है, तो मैंने कहा था आप लोगों से पूछा था कौन सा टॉपिक पढ़ाया जाए लैंग्वेज का, तो किसी ने मुझे रिप्लाई नहीं किया, तो मैंने अपने अकॉर्डिंग एक टॉपिक पिक किया है, डिटर्मिनर्स। ठीक है, लास्ट जो लिटरेचर का चैप्टर पढ़ाया गया था आपको, उसमें किसी को कोई डाउट भी है? हम्म, ठीक, किसी को कोई डाउट नहीं है?
No ma'am.
अगर इन केस डाउट रहता है तो मुझे मैसेज कर देना, तो हम उसका एक डिस्कशन क्लास ले लेंगे, क्वेश्चन आंसर डिस्कशन का, या जो भी आपको रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, और बाकी मैं उसका नोट्स, समरी और क्वेश्चन आंसर अगर आपको रिक्वायर है तो मैं पीडीएफ फॉर्मेट में आज एट द एंड तक आपको सेंड कर दूंगी। ठीक है, चलो तो डिटर्मिनर स्टार्ट करते हैं। इससे पहले डिटर्मिनर पढ़ा आप लोगों ने? फर्स्ट टर्म में डिटर्मिनर हुआ था?
Yes.
हम्म, स्टूडेंट्स?
No ma'am.
अच्छा, तो डिटर्मिनर्स आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं। हाँ, लेकिन समझ नहीं आया था। अच्छा, टॉपिक कह रहा हुआ था लेकिन उसको समझ नहीं आया था, और कई बच्चे बोल रहे हैं पढ़ाया नहीं गया था। ठीक है, जो भी रीजन रहा होगा, तो हम स्टार्ट करते हैं डिटर्मिनर्स। तो here in the screen you can see I have
No ma'am.
Ma'am
हाँ जी बोलिए, किस
Yes ma'am.
मैम
किसका रिप्लाई कर रहे हो? यस मैम,
सुनिए
Ma'am ये जो है ना डिटरमाइनर वो लिखा हुआ है उसको हल्का राइट कर दीजिए।
हाँ
राइट थोड़ा हो सकता है मैम।
राइट कर दूँ, कर देती हूँ।
यस थोड़ा राइट कर दीजिए।
स्क्रीन पूरा राइट कर दे या सिर्फ डिटर्मिनर लिखा हुआ राइट कर दे?
डिटरमिनर्स
नहीं उसे पूरा
डिटरमाइनर
डिटरमाइनर्स थोड़ा इस साइड कर दीजिए ना तो
ये मैम का पूरा परिभाषा।
पूरा राइट नहीं, मतलब पूरा पेज राइट हो पाएगा। पूरा करना है तो बताओ, कर देते हैं।
यस मैम, यस।
हाँ हाँ मतलब इसको इस साइड पूरा नो राइट करिए इस साइड इस साइड
अभी ठीक है,
वो सर का है ना लैपटॉप वो निकला।
इस साइड और लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड में है ना मैम थोड़ा फटा हुआ तो दिखता नहीं है।
थोड़ा सा थोड़ा सा लैपटॉप थोड़ा
एक सेकेंड,
तो बड़ा नहीं करना, राइट करना है पूरे पेज को।
अभी ठीक है,
मैम आप जो है ना अपना राइट लीजिए ना, राइट
अपना राइट कीजिए, अपना राइट।
अब
हाँ हाँ और और थोड़ा
यस मैम हाँ।
ठीक है, और करे
अब इस साइड अपना लेफ्ट से
और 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 और
ग्रुप में जो बैठा है। अभी ठीक है?
थोड़ा कीजिए ना
हाँ,
मैम ठीक ठीक है लेकिन छोटा हो गया
तो बड़ा करूंगी तो तुम लोगों को दिख नहीं रहा, फिर कैसे कर?
मैम पूरा
पहले ही मैम ठीक थी।
इस साइड से थोड़ा इस साइड लीजिए ना, राइट साइड थोड़ा कर लीजिए इस साइड।
आप अपने लेफ्ट साइड कीजिए।
वहाँ छोड़ दीजिए। सही है मैम, छोड़ दीजिए। हम लोग मैनेज करते हैं यस मैम, बड़े कर दीजिए।
हाँ
अब ठीक
ठीक है मैम, जाने दीजिए।
हो गया मैम, थैंक यू।
Thank you.
ठीक है, ओके।
ठीक है, तौफीक का कोई नखरा नहीं है, बेचारा कह रहा है कितना नखरा है तुम लोगों का, उसको तो सब ठीक ही ठाक दिख रहा है। चलो अभी ठीक है,
आ रही है।
यस मैम ठीक है।
ठीक है, वैसे मैं बोलूँगी तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और अगर हाँ बाकी मैं नोट्स प्रोवाइड कर दूँगी, अगर लिखना होगा वहाँ लिख लेना, ठीक है।
यस मैम बोल रहे मैम टॉपिक Okay ma'am.
Okay, so let's start. तो डिटर्मिनर क्या होता है? डिटर्मिनर, तो determiners are the words which are placed before the noun phrase या फिर नाउन। कोई भी ऐसा वर्ड जो नाउन या नाउन फ्रेज से पहले लगा हो उसको हम क्या बोलते हैं? DETERMINERS. DETERMINERS का काम क्या होता है? किसी स्पेसिफिक चीज की क्वांटिटी बताना, क्वांटिटी को स्पेसिफाई करना, या फिर नाउन किस चीज की बात कर रहा है उसके रिगार्डिंग रेफरेंस देना, ठीक है। जैसे कि अब नाउन फ्रेज क्या होता है? नाउन फ्रेज वो कोई भी group of words, number of words मिला के जो सेंटेंस, जो फ्रेज बना है, ठीक है, वो फ्रेज जिसमें नाउन का मेन एक्शन है, noun main part, main role, lead part में कौन है? नाउन, उसको क्या बोलते हैं? नाउन फ्रेज। तो determiners are the word which are placed before a noun, ठीक है, at the place of noun नहीं, बिफोर the noun. Difference समझो इस एग्जांपल के थ्रू। मैंने यहाँ लिखा है those books are yours, कि ये बुक, वो बुक तुम्हारी है। यहाँ पे मैंने लिखा है those are yours. तो अगर मैं किसी के सामने हूँ और मान लो बुक रखा हो, जैसे तुम्हारे सामने बैठी हूँ और तुम्हारे बगल में टेबल पे बुक रखा है, और मैंने हाथ का इशारा करते हुए कहा कि those are yours, कि वो बुक तुम्हारी है, तो तुम्हें समझ में आ गया कि वो मेरी बुक की बात मैम कर रही है कि वो मेरी है। और दूसरे सेंटेंस में मैंने ऐसे बोला those books are yours, तो दोनों में कहने का मतलब अगर तुम सामने बैठे हो मेरे तो समझ में आ रहा है कि मैं बुक की ही बात कर रही हूँ। लेकिन जो ये वाला सेंटेंस है, सेंटेंस नंबर टू, मैंने यहाँ क्या किया, बुक को हटा के और मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, दोज, मतलब मैंने नाउन को रिप्लेस करके दोज लिखा है, मतलब कि प्रोनाउन यूज किया है यहाँ पे। ये दोज जो यहाँ पे है ये क्या है, प्रोनाउन है ये। लेकिन जो फर्स्ट में नाउन लिखा हुआ है, यहाँ पे जो दोज यूज किया गया है ये मैंने नाउन के पहले लिखा है। तो तुमको पता होगा प्रोनाउन क्या होता है, प्रोनाउन नाउन की प्लेस पे लिखते हैं हम, रिप्लेसमेंट वर्ड ऑफ नाउन ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। तो फर्स्ट सेंटेंस में मैंने क्या किया है, बुक्स से पहले दोज लिखा है, ठीक है। तो नाउन से पहले जो वर्ड मैंने प्लेस किया है, लिखा है, तो this word is determiner, ये हमें ये डिटर्मिनर है। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया है, नाउन को हटा के मैंने वर्ड लिखा है जो कि है प्रोनाउन, हम बोलते हैं जैसे कि replacement word of noun और प्रोनाउंस, ठीक है। तो जनरली हम नाउन, प्रोनाउन और डिटर्मिनर्स में कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि कहाँ पे ये डिटर्मिनर है और कहाँ पे ये हमारा प्रोनाउन है। तो आपको ये देखना होगा कि अगर किसी नाउन या नाउन फ्रेज से पहले लिखा हुआ है हमारा वर्ड तो वो डिटर्मिनर है, और अगर नाउन को हटा के लिखा हुआ है तो वो प्रोनाउन है। जैसे वो डिटर्मिनर मतलब हमारा नहीं है। जैसे कि हम इस एग्जांपल में बड़े आसान से देख सकते हैं कि यहाँ पे नाउन से पहले लिखा हुआ है, इसलिए ये क्या है, इसलिए ये डिटर्मिनर है, और यहाँ पे नाउन को रिप्लेस करके लिखा गया है, इसलिए यहाँ पे दोस्त क्या है, प्रोनाउन है। समझ में आया? तो इसलिए DETERMINERS क्या है, determiners are the words which are placed before the noun phrase, ठीक है। और नाउन फ्रेज से पहले यूज किया जाएगा, क्या स्पेसिफाई वो करेगा, कोई क्वांटिटी या फिर नाउन किस बारे में बात करने जा रहे हैं, नाउन का कोई रेफरेंस देगा, नाउन को और स्पेसिफाई करेगा, ठीक है। डिटर्मिनर की डेफिनेशन समझ में आई? हम्म, ठीक है, लगता है सबको समझ में आ गया। इसके कुछ और एग्जांपल्स जैसे देख लो, जैसे ये वाला एग्जांपल है, the boys you met is my friend, the boy you met is my friend, कि जिस लड़के से तुम मिली वो मेरा फ्रेंड है। तो यहाँ पे मैंने द किस लिए यूज किया हुआ है, द मैंने बॉय से पहले यूज किया है, और बॉय क्या है मेरा कॉमन नाउन है, तो मैंने क्योंकि नाउन फ्रेज से पहले यूज किया है द, इसीलिए यहाँ पे द क्या है, द यहाँ पे हमारा डिटर्मिनर है, ना कि और कुछ नहीं, डिटर्मिनर है हमारा। वैसे यहाँ पे this, this novel is very interesting, तो यहाँ भी मैंने नोवेल क्या है हमारा कॉमन नाउन है, तो कॉमन नाउन से पहले मैंने यूज किया, सॉरी प्रॉपर नाउन है, उससे पहले हमने नो नो this use किया है, इसीलिए ये भी क्या है हमारा डिटर्मिनर है। सॉरी नोवेल कॉमन नाउन है, नोवेल का कोई नाम नहीं लिखा हुआ, इसलिए ये प्रॉपर नाउन नहीं कॉमन नाउन नहीं होगा, it's a category of books, ठीक है। इसी के बदले अगर मैं ये लिखती कि ही is, sorry, जैसे लिखती that is my friend, sorry he is my friend लिखती अगर मैं, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, ही is my friend, तो मैंने किसी बॉय या किसी गर्ल की बात कर रही हूँ यहाँ पे, इसलिए ही क्या है यहाँ पे प्रोनाउन है, ना कि डिटर्मिनर होगा। वैसे ही प्रोनाउन ही होता है, मैं खुद कंफ्यूजन में आ गई लगता है। रुक जाओ कुछ और एग्जांपल्स दे देती हूँ फ्रेंड के पीछे। इज तो हेल्पिंग वर्ब है ना, किसी ने, आन्या गुप्ता ने मुझसे पूछा है कि डिटर्मिनर होगा क्योंकि वो फ्रेंड के पीछे है, तो क्या लिखा वर्ड क्या है, he is my friend, he तो प्रोनाउन है। आन्या तुम क्या पूछना चाह रही हो, अनम्यूट करके बताओगी आन्या?
मैम फ्रेंड तो डिटरमाइन नाउन है ना तो माई डिटरमाइन हो सकता है ना?
हाँ। माई डिटर्मिन डिटर्मिनर का जब तुम कैटेगरी से पढ़ो पढ़ेंगे ना हम तब तुमको बेटर डिटर्मिनर कौन कौन से वर्ड्स डिटर्मिनर हो सकते हैं तब समझ में आ जाएगा। और आगे एग्जांपल देखने के बाद माई डिटर्मिनर नहीं होगा। ठीक है? ठीक है?
Yes ma'am.
Okay यहाँ डिटर्मिनर की डेफिनेशन समझ में आ गई? किसी को कोई डाउट है? हम्म?
नो.
डाउट नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है? अब काइंड्स पढ़ लेते हैं। बेसिकली DETERMINERS एट काइंड के होते हैं। कुछ प्री DETERMINERS भी होते हैं। मतलब नाउन नाउन से पहले मैंने डिटर्मिनर लगाया और डिटर्मिनर से पहले भी हम प्री डिटर्मिनर लगाते हैं ताकि वो डिटर्मिनर को और भी स्पेसिफाई कर देते हैं। लेकिन डिटर्मिनर का प्री डिटर्मिनर के कुछ खास क्वेश्चंस नहीं आते आपके एग्जाम में, इसलिए मैंने वो अभी नहीं समझाया। जब लेक्चर एंड करने लग जाऊंगी डिटर्मिनर का तो आपको प्री डिटर्मिनर का भी आइडिया हो जाएगा जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, अभी बेसिकली काइंड ऑफ डिटर्मिनर पहले पढ़ लेते हैं। तो फर्स्ट हमारा कौन सा है डिटर्मिनर का टाइप, वो है आर्टिकल, जो तुम बिल्कुल टू थ्री का क्लास से ही पढ़ते आ रहे हो कि आर्टिकल होते हैं। कौन कौन से आर्टिकल है हमारा? बेसिकली आर्टिकल तीन है हमारे पास, ए, एन और द। हमें पता है ए और एन किसी फिक्स क्वांटिटी के लिए यूज करेंगे, ठीक है, सॉरी, जब हम किसी का नंबर बताना हो ए और एन तो वहां पे इनडेफिनेट आर्टिकल यूज करेंगे। और जब हम किसी स्पेसिफाइड चीज की बात करते हैं, जैसे प्रॉपर नाउन यूज किया मैंने, या किसी बिल्डिंग, पब्लिक बिल्डिंग की बात कर रहे हैं, जैसे कि द ताजमहल, द हुमायूं का मकबरा, ठीक है, ऐसी कोई चीज जहाँ यूज करेंगे, जो डेफिनेट चीज यूज करेंगे हम, डिफाइंड चीज, वहां पे हम द यूज करेंगे। जनरली हमें ए, एन और द का यूज पता है, बाकी और यूसेज हम पढ़ते हैं तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट काइंड कौन सा है हमारा डिटर्मिनर का? आर्टिकल। आर्टिकल तीन है बेसिक हमारे पास, ए, एन और द। सेकेंड हमारा है डिटर्मिनर का टाइप डेमोन्स्ट्रेटिव। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि हम किसी को डेमोन्स्ट्रेट करेंगे, इशारा देंगे, जैसे this, this is the class, या that boys, those houses, these house. ठीक है, तो इस टाइप का जो हम इशारा करके किसी चीज की बात करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन प्रोवाइड करते हैं, तो वहां पे हम डेमोन्स्ट्रेटिव डिटर्मिनर यूज करते हैं, जो बेसिक तीन है, this, that, these, those. और भी हो सकते हैं बहुत सारे, जो हम एग्जांपल्स के साथ धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कौन कौन से।
ठीक है? उसके बाद है हमारा पोजेसिव, जो हमारा पोजेशन शो करता है। जैसे कि अभी आन्या बोल रही थी, आ, कोई एग्जाम्पल, मुझे पूरा एग्जाम्पल नहीं याद है, my friend जैसे उसने कहा, तो हाँ माई क्या शो कर रहा है, पोजेशन, तो इसलिए वहां पे जो माई यूज करेंगे फ्रेंड से पहले, नाउन फ्रेज से पहले, तो माई वहां पे कौन सा डिटर्मिनर हो जाएगा, पोजेसिव डिटर्मिनर, ठीक है। तो my, your, our, his, her, yours, theirs, its, ये सारे, हाँ बोलो,
हाँ तो लगा कि चुप हो गया।
किसने,
है ना हम कहाँ उसे देखने गए पता है जिसमें कि बूंद बूंद मेहनत पाओ।
कौन है नितिन कुमार, ठीक है। तो जहां पे पोजेशन शो करना हो, ठीक है, कि ये इसका है, उसका है, मेरा है, तुम्हारा है, ठीक है, तो वहां पे हम कौन सा यूज करेंगे डिटर्मिनर, वहां पे हम पोजेसिव डिटर्मिनर यूज करेंगे। Next is ordinal. Ordinal basically हम जब नंबर्स की बात करते हैं, इससे first, second, third, fifth, tenth, last, next, ये सब जब हम यूज करते हैं वो हमारा क्या है, ऑर्डिनल डिटर्मिनर्स। कहाँ पे कौन सा यूज करेंगे जब हम इसका डिटेल में पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। उसके बाद फिफ्थ है हमारा कार्डिनल्स, या फिर हम उसे न्यूमरल्स बोल सकते हैं, one, two, three, four, thousand, ten thousand, billion, million, वहां पे हम उस डिटर्मिनर को क्या बोलते हैं, कार्डिनल या फिर न्यूमरल बोल सकते हो। नेक्स्ट है सिक्स नंबर हमारा क्वांटिफायर्स, जो हमें क्वांटिटी का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, कितनी क्वांटिटी में यूज किया गया है कोई चीज, या कितनी क्वांटिटी ऑफ नाउन की बात कर रहे हैं हम। जहाँ पे अगर कहीं मच लिखा हुआ है या बोथ लिखा है, some, all, any, a few, little, a little, ये सब जो है ये क्वांटिफायर्स है, क्योंकि वो हमें क्वांटिटी बता रहे हैं, ठीक है। Then next हमारा सेवेंथ क्या है, इंटेरोगेटिव। वो तुम्हें इजिली समझ में आ जाएगा जहाँ पे क्वेश्चंस पूछा गया है, जहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली के जनरली वर्ड्स यूज किए गए होंगे, ठीक है, what, which, whose, होम, ये सब, ठीक है। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव, ठीक है, जैसे कि आइदर और, नाइदर, ईच, एवरी, ठीक है, ये सारे डिस्ट्रीब्यूटिव में आएंगे। तो बेसिकली हमारे पास total eight kind of determiner है। पहला आर्टिकल ए एन दा, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव, हाँ बोलो, ये ग्रुप में जो बैठे हैं, हाँ, हैंड रेज किया है, बताइए क्या हुआ।
मैम बोले क्या?
हम्म बोलो।
कार्डिनल और न्यूमरल और ऑर्डिनल में दोनों में डिफरेंस बता दीजिए ना मैम। वहाँ फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड और यहाँ पे वन टू
यहाँ जो बेसिक हमने नंबर पढ़ा है ना वन से लेकर हंड्रेड तक थाउज़ेंड बिलियन मिलियन ये सारे नंबर्स जो लिखे रहेंगे, वो हमारे न्यूमरल्स में आएँगे।
हाँ। हाँ।
और जब हम first second third tenth eleventh ऐसे यूज़ करते हैं ना टी एच लगा के लास्ट में, या फिर नेक्स्ट लास्ट फ्यू फ़र्स्ट वो सारे ऑर्डिनल्स में आएँगे।
ठीक है। पोजीशन के लिए।
क्या?
पोजीशन के लिए।
हाँ पोजीशन के लिए।
रैंक के लिए मैम
हाँ।
क्या?
रैंक के लिए।
यहाँ पे अगर हम किसी की रैंक या पोजीशन की बात करेंगे, वो सारा हमारा ऑर्डिनल में आएगा। जहाँ हम सिर्फ़ बेसिक काउंटिंग कर रहे हैं, जैसे ten thousand one rupees fifteen hundred वहां पे हम न्यूमरल्स यूज़ करेंगे।
Okay ma'am.
ठीक है?
Thank you ma'am.
Okay तो और सारे काइंड ऑफ़ डिटर्मिनर समझ में आ गया? तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है? तो ये हमारे basic eight kind of determiners है जो हमने पढ़ना है, ठीक है? जिसमें से फ़र्स्ट है हमारा आर्टिकल। एक मिनट इसको बड़ा कर दे रहा। ठीक है। तो मैंने कहा कि आर्टिकल जो हम है, आर्टिकल में हमारा बेसिक तीन है, ए, एन और द. तो सबसे पहले ये पढ़ लेते हैं कि दा का कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, द कहाँ कहाँ हम यूज़ करते हैं। द हमें पता है डेफिनेट आर्टिकल है। क्यों डेफिनेट आर्टिकल है? क्योंकि हम किसी स्पेसिफाइड चीज़ की जहाँ पे बात करते हैं, किसी फिक्स चीज़ की बात करते हैं, वहाँ पे हम the use करते हैं। अब वो कौन कौन सी स्पेसिफिकेशन के लिए हम the use करते हैं वो देख लेते हैं। We can use definite article before any common noun. अगर हम किसी भी कॉमन नाउन की बात कर रहे हैं वहाँ पे हम the use कर सकते हैं। जैसे कि हम रिवर की बात करें या फिर हम किसी क्लास की बात करें। He threw the ball into the river, the boys were not in the class. In a class तो नहीं बोल सकते, इन the class. तो जहाँ भी हम कॉमन नाउन यूज़ कर रहे हैं, कॉमन नाउन से पहले हम कौन सा आर्टिकल यूज़ करेंगे? हम डेफिनेट आर्टिकल the use करेंगे। हम किसी स्पेसिफिक पर्सन और थिंग की बात कर रहे हैं, if we are talking about any specific person और थिंग, तो वहाँ पे भी हम डेफिनेट आर्टिकल the he use करेंगे। For example, I want to meet the principal in the school. हम किसकी स्पेसिफाइड, हम स्कूल में गए और हम किससे बात करना चाहते हैं? प्रिंसिपल से। तो यहाँ, हाँ बोलो।
मैम बोले कि हमसे कॉमन नाम के पहले ही का का प्रयोग होगा।
हाँ, कॉमन नाउन के पहले भी यूज करते हैं। जैसे देखो स्कूल, स्कूल क्या है? कॉमन नाउन है।
अच्छा वहाँ पे अगर रिवर के जगह गंगा रहता तो क्या करते हैं? वहाँ पे भी का करना पड़ता है।
हाँ, यहाँ देखो क्या लिखा है, स्पेसिफिक पर्सन और थिंग की बात करें अगर हम, तो गंगा क्या है? रिवर या ओशियन है, स्पेसिफिक है, नाम है, प्रॉपर नाउन है, तो वहाँ भी the use करेंगे।
ठीक है? यूसेज में मैंने सब लिख दिया कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। एक बार उसे पहले पढ़ लो तो डाउट क्लियर हो जाएगा, फिर कोई डाउट होता है तो पूछ लेना, ठीक है?
Yes ma'am.
तो कॉमन नाउन होगा तो भी हम द यूज़ करेंगे और किसी स्पेसिफाइड पर्सन प्लेस और थिंग की बात करें तो भी हम the use करेंगे। जैसे हमने यहाँ प्रिंसिपल की बात की तो ये यहाँ के लिए क्या यूज़ किया हमने? The tourist की बात की हमने तो भी यहाँ हमने द लिखा। या फिर यहाँ देखो ये स्कूल क्या है? कॉमन नाउन है, इससे पहले भी हमने the use किया। रिवर क्या है? कॉमन नाउन है, इससे पहले भी हमने the use किया। हाँ बोलो, कोई कुछ बोल रहा था? ठीक है तो हमें दो पॉइंट्स क्लियर हो गए कि डेफिनेट का आर्टिकल the हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। पहला तो कोई कॉमन नाउन है, उससे पहले हम यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, अगर हम किसी स्पेसिफिक पर्सन और थिंग की बात कर रहे हैं तो भी हम the use कर सकते हैं। जैसे कि हमने प्रिंसिपल के साथ यहाँ पे यूज़ किया इस सेंटेंस में, और यहाँ नेक्स्ट सेंटेंस में टूरिस्ट के साथ मैंने the use किया है। ठीक है, कोई डाउट? ठीक है, नहीं डाउट है। Let's move ahead to the third point. Uh, the definite article is used to refer to the things that are only in one world. अब वन वर्ल्ड से यहाँ मतलब है, जैसे मान लो there are number of things which is present on this earth but not on in another planet. जैसे मरकरी में, वीनस में, सन के पास नहीं, या फिर बहुत सारी ऐसी चीजें हमारे पास जो दूसरे प्लैनेट्स में या दूसरे जगह पे नहीं मिलेगा। तो ऐसी सभी चीजें जो सिर्फ एक वर्ल्ड में प्रेजेंट हो सकती है, जैसे कि स्काई, या फिर यहाँ मैंने बात की है मून, मून क्या है, द यूज करेंगे। सन एक सिंगल है हमारे पास तो सन, अर्थ, द, ये सब क्या है, एक these are present only in the one world, not in another world, इसलिए हम यहाँ पे भी द यूज करेंगे। ठीक है, या बेसिकली बोल सकते हो जब हम किसी भी चीज की स्पेसिफाइड चीज की बात कर रहे हैं, हम स्पेसिफिक चीज की, वहाँ पे हम द यूज कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आ गया? डाउट है कोई या फिर आगे बढ़े?
Yes ma'am.
ठीक है, नेक्स्ट है, अगर हम किसी यूनिवर्सिटी या फिर किसी स्कूल की बात का नाम लिखा हो, या किसी प्रिजन या किसी स्पेसिफिक पर्सन की बात करें, किसी पर्टिकुलर बिल्डिंग की बात करें, बेसिकली मेरा कहने का मतलब अगर हम प्रॉपर नाउन यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे भी हम द यूज करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ प्रॉपर कॉमन दोनों नाउन के साथ हम द यूज करेंगे, जैसे कि यहाँ मैंने स्कूल लिखा है तो स्कूल से पहले क्या लिखा है? द. अगर मान लो मैं यहाँ स्कूल का नाम लिखा होता किसी भी स्कूल, जैसे तुम्हारे स्कूल का नाम डॉन बॉस्को स्कूल लिखा होता तो भी द लिखते। फिर यूनिवर्सिटी है यहाँ पे तो भी हम द लिखेंगे। यूनिवर्सिटी का अगर नाम लिखा होता प्रॉपर नाउन तो भी हम द यूज करते हैं। तो किसी स्कूल के नेम, स्कूल से पहले, यूनिवर्सिटी से पहले, किसी प्रिजन की बात करें उससे पहले, या फिर किसी स्पेसिफाइड बिल्डिंग की बात करें उससे पहले भी हम द यूज करेंगे। हाँ, जैसे कि द यूनिवर्सिटी ऑफ पटना, तो इसलिए हमने उस यूनिवर्सिटी लिखा है, इसलिए उससे पहले हमने द लिखा है, ठीक है। उसके बाद डेफिनेट आर्टिकल जो है काउंटेबल नाउन हो हमारा, ठीक है, लेकिन सिंगुलर के रेफरेंस में हो जनरली अगर, तो द डेफिनेट आर्टिकल में बी यूज्ड। हाँ ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ पटना, बिहार, मुंबई, अब और यूनिवर्सिटी मत ऐड करो। The definite article may be used with a counting, countable noun that are used in singular to refer to the thing more in general. तो ऐसा कोई भी नाउन जो बेसिकली जो जनरली क्या है काउंटेबल यूज होता है, ठीक है, तो काउंटेबल नाउन के साथ भी, और काउंटेबल और वो भी सिंगुलर होना चाहिए, प्लूरल नहीं, मैं सिंगुलर बोल रही हूँ, जैसे कि लॉ, वायलिन, इन सब के साथ भी हम द यूज करेंगे। If you break the law you will be punished, ठीक है, यहाँ अगर लॉज होता तो हम द नहीं यूज, तो if you break the laws तो भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ जनरल से मतलब है मेरा कि जनरली हम सिंगुलर के साथ यूज करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम प्लूरल के साथ यूज नहीं कर सकते। जैसे कि अगर यहाँ लॉ के बदले लॉज लिखा होता हम तो भी यूज करते द ही, ऐसा नहीं है कि उसके बदले अ या एन लिखते तो भी हम द ही यूज करते, लेकिन जनरली जो है ज्यादातर एग्जाम्पल्स जो होते हैं उसमें हम द जो है काउंटेबल सिंगुलर का ही मिलता है, इसलिए यहाँ पे जो ये वर्ड जनरली लिखा है उसको मत भूलना, ठीक है, कि मैम आपने तो कहा कि सिर्फ काउंटेबल सिंगुलर होना चाहिए, काउंटेबल सिंगुलर जनरली ज्यादातर ऐसे ही सेंटेंसेस, मोर जनरल ऐसे ही सेंटेंसेस आपको मिलेंगे। जैसे if you break the law you will be punished, अगर आप कानून का पालन नहीं करेंगे, आप कानून का उल्लंघन करेंगे, then you will get punishment, you will get punished. या फिर नेक्स्ट एग्जांपल देख सकते हैं, he played the violin for half an hour. उसने कितनी देर तक वायलिन प्ले किया? फॉर हाफ एन आवर, क्योंकि वायलिन लिखा है एक सिंगल इंस्ट्रूमेंट है, ये भी एक पर्टिकुलर नहीं, ये प्रॉपर नाउन है, इसलिए यहाँ पे भी हम द यूज करें, क्योंकि वायलिन जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसका नाम लिखा हुआ है ना यहाँ पे, इसलिए हम द यूज कर रहे हैं, ठीक है। अगर सिर्फ इंस्ट्रूमेंट लिखा होता तो हम उसमें एन यूज करते, एन इंस्ट्रूमेंट। हाँ ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया? किसी को कोई डाउट?
No ma'am.
ठीक है, okay. Let's move to the third use of definite article. Definite article अगर हम किसी भी पार्ट ऑफ बॉडी का डिस्कशन करेंगे, अगर हम किसी भी पार्ट ऑफ बॉडी का डिस्कशन करेंगे वहां पे भी हम the use करेंगे। Lungs, neck, eyes, nose, ears, head, ठीक है। तो ऐसे कोई भी अगर हम पार्ट ऑफ बॉडी का यूज लिखा हुआ है हमारे, जैसे इस एग्जांपल में smoking is harmful for the lungs, smoking is injurious for the lungs. तो यहाँ लंग क्या है हमारा पार्ट ऑफ बॉडी है। तो अगर कोई भी पार्ट ऑफ बॉडी हमारा मेंशन है एज अ नाउन तो उससे पहले भी हम क्या यूज करेंगे, हमारा डेफिनेट आर्टिकल the, ठीक है। He caught him by the neck, उसने उसे गले से पकड़ा, ठीक है। तो नेक क्या है हमारा, it's a part of our body, so उससे पहले हमने the use किया है। यहाँ ऐसे नहीं लिख सकते he caught him by a neck, नहीं, बाय the neck, क्योंकि नेक हमें पता है एक ही है, लेकिन क्योंकि वो पार्ट ऑफ बॉडी है इसलिए हम वहां क्या यूज करेंगे, डेफिनेट आर्टिकल यूज करेंगे। ए या एन हमारा इनडेफिनेट आर्टिकल है, वो नहीं यूज करेंगे, ठीक है। या फिर there was an injury in the right eye, उसके राइट I में इंजरी हो गई इसलिए। हाँ आगे मैं बताऊंगी फैमिली रिलेशंस में भी यूज होगा द का, अंकित खुराना, ठीक है। तो हमारा लंग्स या फिर नेक या फिर हमारे राइट आईज जो हो गए, ये सब क्या है हमारा पार्ट ऑफ बॉडी है, इसलिए हाँ बिल्कुल फिंगर के साथ भी यूज कर सकते हैं हम the. Finger भी तो हमारा बॉडी का ही पार्ट है ना, अलग से तो नहीं है वो, इसलिए हम बिल्कुल फिंगर के साथ भी the use कर सकते हैं। कोई भी पार्ट ऑफ बॉडी की बात हम कर रहे हैं वहां पे हम द लिखेंगे, ठीक है Anya. Okay, let's move to the seventh use of our definite article the. उसके बाद अगर हम किसी टाइम एक्सप्रेशन की बात करें, जैसे मॉर्निंग, इवनिंग, नाइट, तो वहां पे भी हम हमारा डेफिनेट आर्टिकल the he use करेंगे। जैसे I met I met her in the evening, मैं उसे इवनिंग में मिली। She came here in the morning, वो यहाँ मॉर्निंग में आई। तो मॉर्निंग और इवनिंग क्या है, this the period expression of time है ना, सुबह का टाइम, शाम का टाइम, इवनिंग का टाइम, आफ्टरनून टाइम। तो ये सारी जो चीजें हैं वहां पे भी एक्सप्रेशन ऑफ टाइम जहां भी होगा वहां पे भी हम the use करेंगे, ठीक है। अच्छा, ऐसी कोई चीज जिसका हमने ऑलरेडी मेंशन कर दिया, जैसे मैं बोलती हूँ कि I met a man at the station, कि मैं उस स्टेशन आदमी से क्या मिली, स्टेशन पे मिली, मतलब उससे पहले भी मिल चुकी थी लेकिन अब दोबारा उसे स्टेशन पे मिली। या फिर the man belong to Tamil Nadu, जो ये आदमी है वो तमिलनाडु से बिलोंग करता है। The rule is made to break.
हाँ शुभम झा लिख रहे हैं the rule is made to break बिल्कुल उस रूल से पहले भी हम द यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि लॉ लिखा था ना मैंने, वहाँ पे मैंने कहा था द यूज़ कर सकते हैं। ठीक है तो anything we use definite article before something that has already been mentioned ठीक है, जो ऑलरेडी मेंशन्ड है that I met a man at the station the man belongs to Tamil Nadu ठीक है नेक्स्ट यूज़ देख लेते हैं। नेक्स्ट जो है, किसी रिलेटिव क्लॉज या फिर प्रेपोजिशनल क्लॉज होगा, वहाँ पे भी हम द यूज़ कर सकते हैं। जैसे द मैन आई मेट यहाँ पे सेंटेंस खत्म हो सकता था कि जिस आदमी से भी मैं मिला at I met at the station जिस आदमी से मैं स्टेशन पे मिला, वो कहाँ से बिलोंग करता है? ही बिलोंग्स टू हरियाणा। तो क्या है ये? रिलेटिव क्लॉज है है ना? कि जो सेंटेंस है वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, यहाँ पे दो सेंटेंसेस है। The man I met at the station and from where he belongs he belongs to Haryana. तो ऐसे कोई भी सेंटेंसेस जहाँ पे रिलेटिव क्लॉज हो या फिर प्रेपोजिशनल फ्रेज हो, जहाँ पे प्रेपोजिशन का यूज़ किया गया हो, वहाँ पे भी हम द ही यूज़ करेंगे, ठीक है? उसके बाद किसी फेमिलियर थिंग जो हम जनरली रोज की चीज़, दिन में बोलते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो यूज़ करते हैं, हम अपने रेगुलर लाइफ में जो यूज़ करते हैं, ऐसी कोई चीज़ अगर आती है, उसके साथ भी हम द यूज़ करेंगे। जैसे she she looked at the ceiling पंखे की तरफ़ देखना तो इसलिए हम इसमें भी द यूज़ करेंगे। एट अ सीलिंग में एट द सीलिंग होगा। या फिर suddenly the lights went out तो ये जो सीलिंग है लाइट्स हो गया, ये सब क्या है? ये सब हमारा डेली यूज़ की चीज़ें हैं रेगुलर यूसेज चीज़ें हैं तो इसके साथ भी हम जो चीज़ हम ऑलरेडी फेमिलियर है जिस चीज़ से, जिसे हमने पहले से देख रखा है, जानते हैं और हम वो डेली लाइफ में यूज़ कर रहे हैं तो ऐसी चीज़ों के साथ भी हम क्या यूज़ करेंगे? इन सब के साथ भी द ही यूज़ होगा। ए या एन हमारा इंडेफिनेट आर्टिकल नहीं, बल्कि हमारा डेफिनेट आर्टिकल द यूज़ करेंगे। ठीक है? अच्छा एक्सप्रेशन ऑफ़ टाइम के साथ साथ किसी भी हम डेट की बात कर रहे हैं या फिर हम किसी भी पीरियड ऑफ़ टाइम की बात कर रहे हैं, उससे पहले भी हम द लगाएँगे। ठीक है? जैसे हमने जब हम एक टाइम की बात कर रहे थे तो वहाँ पे भी यूज़ कर रहे थे और अब हम डेट और पीरियड ऑफ़ टाइम की बात करें जैसे मैंने लिखा फिफ्टींथ ऑफ़ अक्टूबर ये डेट है एक, इससे पहले हम क्या लिखेंगे? We met on the fifteenth of October होगा। ठीक है? या फिर it is a popular music of the nineteen forties nineteen forties क्या it's a period of time तो यहाँ पे हमने क्या यूज़ किया? द यूज़ किया। Fifteenth of October tenth of October tenth of December ये सब क्या है? ये सब क्या है? डेट है। तो इससे पहले भी हम द यूज़ करेंगे। Morning evening expression of time के साथ तो यूज़ करेंगे, साथ ही साथ डेट और पीरियड ऑफ़ टाइम के साथ भी हम द ही लिखेंगे। ठीक है?
नेक्स्ट यूज देख देख लेते हैं। The definite article is generally used before a noun which is followed by of. ऐस, ऐसा कोई नाउन जिसके साथ या उससे पहले ऑफ लिखा हो, तो ऐसे नाउन्स जो जनरली ऑफ से फॉलोड होते हैं उसके साथ भी हम the he use करेंगे। ठीक है, देख लेते हैं। अनुराग is saying कि मैम इतना सारा रूल्स है एक साथ याद नहीं हो पाएगा। देखो रूल्स जो है ना तुम्हें याद करने की जरूरत नहीं होगी, जब तुम सेंटेंसेस देखोगे ना, when you will make practice of the sentences, जब तुम एक साथ बहुत सारे, जैसे मान लो अगर तुमने डिटर्मिनर्स के एटलीस्ट फिफ्टी क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, तब तुम्हें अपने आप समझ में आने लग जाएगा कि कहाँ यूज करना है और कहाँ यूज नहीं करना है। रूल्स रटने की जरूरत नहीं है, अगर दो से तीन बार तुम अगर ध्यान से पढ़ लो तो तुम्हें याद हो जाएगा। या फिर तुम ये कर सकते हो कि जिस जिस पे अंडरलाइन किया हुआ है वो सिर्फ उसको याद कर लो या उसको देख लो तो भी याद हो जाएगा। ठीक है, तो ये इतना डिफिकल्ट नहीं है जितना तुम्हें लग रहा है। हाँ, नाइनटीन फोर्टी सेंचुरी ही है, तभी ना पीरियड ऑफ टाइम लिखा है मैंने। ठीक है, तो ऐस ठीक है, होप और कोई पीछे से डाउट नहीं है। तो ऐसा कोई भी नाउन जो generally which are followed by of, तो उसके साथ भी हम the use करेंगे। जैसे the burning of the house, burning क्या है? बर्निंग तो एडजेक्टिव है, लेकिन हम यहाँ बेसिकली किसकी बात करें, हम हाउस की बात करते हैं, जलती हुई हाउस जिसमें आग लग गया है, तो उससे पहले भी हम the use करेंगे। ऐसा कोई भी हाँ नाउन फ्रेज या नाउन जिससे पहले ऑफ यूज किया गया हो उससे पहले भी हम the use करेंगे। ठीक है, this led to the destruction of the whole village. इसने इसकी वजह से जो भी रीजन रहा हो, इसकी वजह से क्या हुआ, जो पूरा विलेज है, होल विलेज क्या हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया। इसकी वजह से पूरा जो विलेज है वो डिस्ट्रॉय हो गया, डिस्ट्रक्शन हो गया पूरे विलेज में, नष्ट हो गया पूरा विलेज। ठीक है, तो ऐसा कोई भी नाउन फ्रेज या नाउन जिससे which is followed by of, उससे पहले भी हम the use करेंगे। ये नहीं कि मैम the तो बर्निंग से पहले लिखा है, बर्निंग is adjective, सो नहीं, ठीक है, तो इसका मतलब द यहाँ गलत लिखा है, नो। एनी नाउन फ्रेज, हाँ बोलो,
मैम और किसी भी नाम के पहले रहेगा या बाद में?
वो उससे पहले भी हो सकता है उसके बाद भी हो सकता है, लेकिन उसका मीनिंग कंबाइन होना चाहिए। जैसे यहाँ पे क्या है, हम जैसे फर्स्ट वाला एग्जांपल में डिस्ट्रक्शन ऑफ होल विलेज, हम पूरे विलेज की डिस्ट्रक्शन की बात करें तो यहाँ क्या हुआ, हमारा जो विलेज है उससे पहले लिखा हुआ है, जनरली पहले ही लिखा होता है, हमारा नाउन फ्रेज के पहले ही ऑफ लिखा होता है। इन केस अगर बाद में लिखा होता है ना कहीं, अगर रेयर ऐसा कोई एग्जाम्पल मिला तो I give you like ठीक है तो उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा। तब तुम्हारा जो नाउन फ्रेज है ना वो वो नाउन फ्रेज नहीं रहेगा जिसे तुम्हें लगेगा कि द यूज़ करना तो वहाँ नहीं होगा। जनरली उससे पहले ही फॉलोड बाय मतलब उससे पहले होगा। जैसे यहाँ पे ऑफ़ द होल विलेज है यहाँ पे ऑफ़ द हाउस है ठीक है। यहाँ जैसे देखो यहाँ पे ठीक है तो बाद में नहीं जनरली पहले ही होगा। लिखा है ना यूज़ बिफोर ए नाउन
वहाँ पहले बाद में था ना इसी को पूछे
क्या?
वहाँ बाद में था ना इसी को पूछे
कहाँ कहाँ वही पूछ रही हूँ। यहाँ पे।
वो नीचे हाँ।
दा कहाँ पे यूज़ हुआ ये मत देखो। यहाँ ये ऑफ़ जो है हमारा वो नाउन्स पूरा जैसे यहाँ पे हम अगर हम होल विलेज की बात करें तो, तो तुम्हें लगा विलेज तो हम किस चीज़ की बात है? यहाँ तो हम डिस्ट्रक्शन ऑफ़ द विलेज की बात करें ना सिर्फ़ विलेज की बात नहीं कर रहे तो ये पूरा सेंटेंस डिस्क्रिप्शन डिस्ट्रक्शन कंबाइंड होके ही मतलब समझ में आया कि हम डिस्ट्रक्शन ऑफ़ द विलेज की बात कर रहे हैं। इसलिए ऑफ़ ये तुमको लगा अच्छा दा लग दा पूछ रहे हो क्या पहले लगेगा कि बाद ऑफ़ के?
नहीं नहीं
दा जो हमारा जनरली पहले ही लगता है, ठीक है? अगर जैसे बाद में भी लग सकता है, जैसे इस एग्जांपल में देखो पहले लगा हुआ है, इस एग्जांपल में बाद में लगा हुआ ठीक है? तो ऐसा कुछ नहीं है, तुम सेंटेंस पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कि दा तुम्हें कहाँ यूज़ करना है।
यस मैम यस
जैसे अगर मैं यहाँ लिखती this led to the destruction the of whole village क्या लगता है सेंटेंस सेंसिबल है? The of whole whole village अगर मैं लिखती तो सेंटेंस सेंसिबल नहीं है मीनिंग नहीं कुछ प्रोवाइड होता, इसलिए द यहाँ पे रॉन्ग होता। लेकिन यहाँ पे मैंने नीचे वाले सेंटेंस में नेक्स्ट सेंटेंस में the burning of the house के बदले अगर मैं बर्निंग द ऑफ़ हाउस लिखती तो क्या सेंटेंस सेंसिबल रहता है? नहीं। तो तुम्हें द जहाँ यूज़ करना है यू जब when you will place the you will get to know कि हाँ this the right place of that ठीक है?
Burning of the house.
क्या?
Burning of the house.
Hmm. Burning of the house तो मैं तो यहाँ पे नाउन अगर ऑफ़ लिखा होता तब बात कर रही हूँ। हाँ तो
तो मैम यहाँ द बाद में लग सकता है।
क्या the burning of the house या फिर बर्निंग ऑफ़ द हाउस या हाउस से पहले?
नहीं नहीं बर्निंग ऑफ़ the house
हाँ डेफिनेटली आप यहाँ पे भी द यूज़ कर सकते थे।
Yes, yes.
ठीक है। अगर हम किसी sea river ocean desert mountain की बात कर रहे हैं, वहाँ पे भी हम अपना डेफिनेट आर्टिकल द ही यूज़ करेंगे। जैसे पैसिफिक ओशियन उससे पहले द यूज़ किया मैंने। The ship cross the Pacific Ocean या फिर मैंने यहाँ रिवर यमुना की बात करी Delhi stands on the bank of river Yamuna इससे पहले भी हमने द यूज़ किया। The Sahara desert is famous desert तो सहारा क्या इट्स अ डेजर्ट तो उससे पहले भी मैंने द यूज़ किया। हिमालय रेंज है, ठीक है तो इससे पहले भी मैंने द यूज़ किया। तो हम किसी सी रिवर ओशियन माउंटेन की माउंटेन रेंजेस की अगर बात करते हैं तो उससे पहले भी हमारा डेफिनेट आर्टिकल दा लगेगा। जैसे मैंने बोला कि हमारा प्रॉपर नाउन प्रॉपर नाउन क्या है हमारा? ये सारे प्रॉपर नाउन ही है ना डेजर्ट रिवर।
ठीक है। The definite article is used before the name of large public building, ठीक है, या फिर कोई भी पब्लिक बिल्डिंग हो, ठीक है, वहां पे हम द यूज करेंगे, जैसे कि the Taj Mahal, the town hall, the gateway of India, ठीक है। तो किसी भी पब्लिक बिल्डिंग की अगर हम बात करें वहां पे भी हम द यूज करेंगे।
द बंगला पैलेस।
हाँ, द बंगला साहिब गुरुद्वारा, ठीक है। शुभम लिखते हैं ट्वेल्व नंबर, क्या ट्वेल्व नंबर शुभम रिपीट कर दें क्या, फिर से बताइएगा ना, ठीक है बता देती हूँ। The definite article is generally used before a noun which is followed by of. कोई भी ऐसा नाउन, हाँ कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी के पहले डेफिनेटली द लिख सकता है। तो कोई भी ऐसा नाउन जो ऑफ के द्वारा फॉलोड गया, which is followed by of, उसके साथ हम द यूज करेंगे। जैसे the burning of the village, the burning of the whole village, या the burning of the village, या फिर द बर्निंग ऑफ हाउस, या डिस्ट्रक्शन ऑफ द हाउस, ठीक है। तो अगर ऑफ लिखा है किसी भी नाउन या नाउन फ्रेज से पहले तो भी हम वहां पे द यूज करेंगे। ट्वेल्व पॉइंट का यही कहने का मतलब है, ठीक है। द आप ऑफ से पहले भी लिख सकते हैं, द आप ऑफ के बाद भी लिख सकते हैं। क्या हुआ, अब बोलो,
हो गया।
हो गया, समझ गए।
हो गया हो गया मैम, हो गया।
ठीक है। किसी भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ तीन डिग्री ऑफ एडजेक्टिव पढ़ा होगा तुमने, तो उसमें से जो सुपरलेटिव डिग्री तो बेस्ट, जैसे बोलते हैं ना, she is the best student of the class, या she is the most beautiful girl in our area. तो जहां पे हम सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव की बात करते हैं वहां पे भी हम द यूज करते हैं। For example, he is the best boy in the class, तो from the class he is the best boy, या फिर she is the most beautiful girl in the school, ठीक है। तो अगर हम सुपरलेटिव डिग्री की बात करते हैं वहां पे भी कंपैरेटिव की बात करेंगे तो नहीं यूज होगा, अगर हम सुपरलेटिव की बात करेंगे तो ही हम द यूज करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है the definite article is use before adjective. ऐसा एडजेक्टिव जैसे कि रिच हो गया, पुअर, डेफ, डम, ब्लाइंड, या ऐसे बहुत सारे एडजेक्टिव जहाँ पे यूज किया हो जाता है, तो इन सब एडजेक्टिव से पहले भी हम the use कर सकते हैं। जैसे कि the rich and the poor went to the fair, मेले में गए। तो यहाँ मैंने रिच, हाँ बोलो
मैम सर बोले कि आप सुपरलेटिव और कंपैरेटिव
दोबारा बोलो, क्या बोले?
एक बार सुपरलेटिव ये बता दीजिए ना, मतलब क्या होता है और कंपैरेटिव में मतलब दोनों में डिफरेंस क्या होता है?
कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में डिफरेंस पूछ रहे हो क्या?
Yes ma'am.
अच्छा, जैसे मैंने बोला यहाँ पे, जैसे मैंने बोला he is the best boy in the class, इसी के बदले अगर मैं ये बोलती, आ, आ, या next example, he is more most beautiful girl in the school, तो इसी वही he is more beautiful, sorry she is more beautiful than Sita, ठीक है, या Geeta is more beautiful than Sita. तो ऐसा नहीं है कि मैंने ब्यूटीफुल, तो अगर मैं इसको ऐसे लिखती, लिखते सीता is more, ठीक है, Sita is more beautiful than Geeta लिखती, तो यहाँ पे ब्यूटीफुल से पहले मैं यहाँ द नहीं लगा सकती, ठीक है, या मोर से पहले नहीं ले, she is the more beautiful नहीं लगाती। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, मोस्ट ब्यूटीफुल से पहले जो superlative degree of adjective use किया है मोस्ट, उससे पहले मैंने यहाँ क्या किया, the use किया। लेकिन अगर यहाँ मैं सिर्फ मोर ब्यूटीफुल लिखती तो यहाँ मैं द नहीं लिखती, ठीक है। तो जब हम पूरा ग्रुप में से किसी एक की बात करते हैं तो that is superlative. जैसे मैंने बोला कि पूरे इस ग्रुप में she is the best, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने दो बोला कि राम और श्याम दो भाई है, लेकिन राम जो है श्याम से अच्छा है, तो जब मैं इन सिर्फ दो लोगों की कंपेयर कर रही हूँ that is comparative degree. और जब मैं उसकी पूरी फैमिली, पूरी जो सिबलिंग्स का है, जैसे दो तीन भाई बहन है, तो उन सब भाई बहनों में से वो एक अच्छा है, तो that is superlative degree. समझ में आया? हम्म,
Yes
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ma'am. Yes ma'am.
Next देख लेते हैं। तो किसी भी एडजेक्टिव जैसे rich, poor, deaf, dumb, blind, ये सब अगर यूज हो उससे पहले भी हम the use कर सकते हैं। जैसे the rich and the poor went to the fair, या फिर we should help the blind.
ठीक है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा। अगर हम किसी नेशनल, किसी कंट्री या किसी कॉन्टिनेंट की बात करें, वहाँ किसी नेशन, किसी कंट्री या फिर किसी कॉन्टिनेंट की बात करें, वहाँ पे भी हम the use करेंगे, हमारा डेफिनेट आर्टिकल the he use करेंगे। जैसे the Indians are very religious, जो इंडियंस है वो बहुत रिलीजियस है। Some of the Europeans live है, ठीक है, हम कुछ यूरोपियंस की बात करें तो यहाँ पे भी हम the use करेंगे, ठीक है। यहाँ यूरोपियन के साथ एन क्यों नहीं यूज होगा, द क्यों होगा, वो सेंटेंस पे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। वो जब तुम और सेंटेंसेस समझ पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कि हाँ यूरोपियन के साथ हम भी एन भी यूज करेंगे, लेकिन कहाँ करेंगे, जब हम एन की यूसेज पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी सिर्फ ये याद रखो कि अगर सिर्फ किसी नेशन, किसी कंट्री या किसी कॉन्टिनेंट की हम स्पेसिफाइड बात कर रहे हैं तो वहां पे हम the use करेंगे। इंडिया क्या है, इंडिया is a nation या कंट्री, तो लेकिन इंडियन क्या है, तो इसलिए यहाँ पे हमने the use किया है। यूरोपियंस की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे भी हमने क्या किया, the use किया। अगर हम किसी कॉन्टिनेंट की बात करें, जैसे मान लो एशिया लिखते हैं, तो यहाँ पे भी हम the Asia लिखते हैं, ठीक है।
Yes ma'am.
Okay, next है कि किसी ट्रेन का नेम या किसी शिप वगैरह का नाम लिख रहे हैं, वहां पे भी हम the use करेंगे, अपना डेफिनेट आर्टिकल the use करेंगे। जैसे the Rajdhani Express is a fastest, is very fast train, या फिर the Queen Elizabeth is a famous ship, ये शिप का नाम है क्वीन एलिजाबेथ, हम वो महारानी एलिजाबेथ की बात नहीं कर रहे, ठीक है। तो हमने क्या किया, इससे पहले हमने the use किया। या फिर राजधानी एक्सप्रेस जो हमारा ट्रेन है is the fastest train, तो उससे भी हमने पहले क्या लिखा है, the use किया। तो किसी शिप या ट्रेन की बात कर रहे हैं जिसका नाम लिखा हो, तो उससे पहले भी हम the use करेंगे। क्या हुआ,
मैम मतलब लोकल ट्रेन में या फिर स्पेशल कोई
ट्रेन।
चैट, चैट में लिख दो, समझ में नहीं आ रहा है क्या बोल रहे हो।
यहाँ
एक ग्रुप में मत बोलो, एक एक करके बोलो। हम्म, बोलो।
क्या मैम स्पेशल ट्रेन या फिर कोई भी?
कोई भी प्लेन होगा तो उसका नाम होगा ना, जैसे the air India लिखा मैंने तो the air India लिखेंगे और एयर इंडिया नहीं लिखेंगे। हम किसी प्लेन, ट्रेन को, किसी भी ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात कर रहे हैं तो हम वहां पे the use करेंगे, ठीक है।
यस।
अब ऐसा नहीं है कि मन्नू की गड्डी पे हम द लिख देंगे कि रोड, ठीक है। स्पेसिफाइड कोई जो ट्रेन है जो मतलब नेशनल या फिर लोकल्स का, लोकल्स को छोड़ के और सारे जो ट्रेन, शिप्स, प्लेन्स हैं उस सब पे हम the use करेंगे, ठीक है, नेशनल इंटरनेशनल पे, ठीक है।
समझे?
Yes ma'am.
जैसे मान लो मेरा बस है कोई, ठीक है, और मैं मेरे बस के पीछे लिखा है मन्नू की गड्डी या जो भी नाम लिखा है, नाम पता नहीं अभी यही याद आ रहा है, तो ऐसा नहीं है हम कि उस मन्नू की गड्डी के पीछे दा लगाएंगे क्योंकि वो मेरा लोकल सिर्फ यही छोटा सा जो एरिया उसी में चल रहा है, नहीं, उससे पीछे दा नहीं लगाएंगे, उसमें आ ही लगाएंगे, या, या फिर अगर मेरा मन्नू के बदले कोई और नाम है जो ई ए वोवेल से ही स्टार्ट होता है तो हम एन यूज करेंगे, ठीक है। तो किसी भी नेशनल या इंटरनेशनल ट्रेन शिप्स वगैरह की बात करेंगे वहां पे भी हम the use करेंगे। तो टोटल हमने 18 यूसेजेस पढ़ा जहाँ पे हम द कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं। एक बार आप अगर दोबारा उसको रीड आउट करेंगे, ठीक है, तो मेरे हिसाब से समझ में आ जाएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो हम जब एग्जाम्पल्स बनाएंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा, जब हम एक्सरसाइजेस के रिगार्डिंग क्वेश्चन देंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो द के यूसेज में I hope किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी अब आर्टिकल का जब हमने पढ़ा कि ए, एन और द, ये तीन आर्टिकल है हमारा, जिसमें से हमने डेफिनेट आर्टिकल the का यूज पढ़ लिया। अब ए और एन देख लेते हैं कहाँ कहाँ यूज करते हैं। तो हमारा जो इनडेफिनेट आर्टिकल है वो कौन कौन सा है हमारा, ए और एन, ये दोनों आर्टिकल है। हमें पता है किसी एक चीज की बात करते हैं तहाँ वहां पे हम ए और एन यूज करते हैं। अब ए कहाँ यूज करते हैं और एन कहाँ यूज करते हैं वो देख लेते हैं। The indefinite articles a and an are used when we talk about people in general. किसी हम पर्सन या प्लेस या थिंग की बात इन जनरल करते हैं, वहां पे हम मैम प्लुरल्स के साथ, हाँ रॉकी, मैंने इससे पहले एक शायद फिफ्टींथ या फोर्टीन पॉइंट था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जनरली काउंटेबल सिंगुलर के साथ यूज करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम प्लूरल के साथ नहीं यूज कर सकते। अगर the law है, काउंटेबल है, सिंगुलर है, हाँ हम उससे पहले हमने द लगा लिखा, लेकिन अगर लॉज लिखा है तो हाँ डेफिनेटली उसके साथ भी the use करेंगे। जनरल का मतलब है ज्यादातर ऐसा होता है, लेकिन ऐसा मतलब नहीं है कि प्लूरल में होगा ही नहीं, ठीक है। चलो ए और एन देख लेते हैं कहाँ यूज करते हैं। The article a is used before the words which begin with consonant sound, ठीक है, कॉन्सोनेंट साउंड याद रखना, कॉन्सोनेंट नहीं लिखा है सिर्फ consonant sound. And an is used before the words beginning with vowel sound. A use होता है जो कॉन्सोनेंट साउंड वाले जितने भी वर्ड्स हैं उसके साथ हम ए यूज करते हैं, और वॉवल साउंड वाले जितने भी वर्ड्स हैं उसके साथ एन यूज करते हैं। हाँ, हमने इंग्लिश में सिर्फ पांच vowel A E I O U बचपन में पढ़ा है, ठीक है, हमें पता है सिर्फ पांच vowel A E I O U ही होता है, लेकिन हम वॉवल नहीं वॉवल साउंड की बात कर रहे हैं। ऐसे सभी साउंड्स जैसे कि यूरो एग्जाम्पल जैसे यूनिवर्सिटी, ठीक है, यूनिवर्सिटी यू है, ठीक है, ए ई आई ओ यू, मैंने पढ़ा है कि यू क्या है, वोवल है, है ना, लेकिन यूनिवर्सिटी यू मतलब य की बात करें, हिंदी में हम य की बात करें, लेकिन हिंदी का जो य है वो स्वर ना होके व्यंजन होता है, वो हमारा कॉन्सोनेंट होता है, इसीलिए यूनिवर्सिटी के साथ मैंने यहाँ पे ए लगाया है, ना कि एन लगाया है। तो तुम जब वर्ड पढ़ोगे तो उसे हिंदी में भी प्रोनाउंस करके देखना कि अगर अ से लेकर अंग तक कोई वर्ड है, अंग से अंगूर तक वाला कोई वर्ड आता है, तो उन सब के साथ हम एन यूज करेंगे, और उसके सिवा अगर जो क से लेकर ज्ञ तक बच गया उसमें कोई भी वर्ड प्रोनाउंसिएशन आता है, साउंड आता है, तो उसके साथ हम कॉन्सोनेंट यूज करेंगे, ना कि वोवल यूज करेंगे। जैसे यूनिवर्सिटी का यू तो है हमारा वोवल है, लेकिन जब हम इसको पढ़ रहे हैं तो यूनिवर्सिटी य आ रहा है, और य क्या है, य अलावा ये क्या है, कॉन्सोनेंट में आता है, व्यंजन में आता है, इसलिए हमने यूनिवर्सिटी के साथ ए लगाया है यहाँ पे, ना कि एन लगाया है। समझ में आया? तो कॉन्सोनेंट साउंड के साथ ए लगाएंगे और वोवल के साउंड के साथ हम एन लगाएंगे। जैसे he is a European, ठीक है, तो हमने यहाँ पे अ लिखा है। This is a unique idea, unique या, इसलिए हमने यहाँ पे ए लगाया। There there is a one parent family, one व, व से वक, हिंदी वाला व, इसलिए हमने यहाँ पे ए लगाया ना कि एन लगाया। He is teaching at a university, एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाता है, य यूनिवर्सिटी ना कि you university, है ना, यूनिवर्सिटी य, ये याद रखना, ना कि इंग्लिश वाला यू। तो कोई भी वर्ड साउंड पे ध्यान देना, ना कि लिखा हुआ क्या है, ठीक है। Word is not the matter of consent here. यहाँ पे मेन क्या है तुमको ध्यान रखना कि वर्ड का साउंड क्या प्रोड्यूस हो रहा है। अगर साउंड सारे व्यंजन में आ रहे हैं, साउंड सारे कॉन्सोनेंट में आ रहा है, will use ए। जैसे कि हमने पढ़ा इंग्लिश में ए ई आई, जैसे देखो ई यू ओ यू, ये सब तुमने पढ़ा कि वोवल है, लेकिन वोवल साउंड नहीं प्रोड्यूस कर रहा, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, यहाँ पे सब जगह मैंने ए लगाया ना कि एन लगाया, ठीक है।
नेक्स्ट है we use before words which begin with vowel sound ये तो हमने ऊपर भी पढ़ ही लिया था कि वोवल साउंड से होगा। जैसे कि यहाँ पे क्या है? ऑरेंज तो यहाँ पे जब हमने ये पढ़ा था वन तो यहाँ पे वो व आ रहा है और लेकिन यहाँ पे वो ऑरेंज है, ओ ओ वाला, ठीक है? ओ से ओखली वाला ओ है ये, जो कि क्या है? स्वर हमारा वोवल है, इसलिए हमने यहाँ ऑरेंज के साथ एन लगाया, लेकिन जब हम वन पेरेंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने ए लगाया। वैसे यहाँ पे इंडियन ई इमली वाला ई तो इसलिए यहाँ पे हमने एन लगाया, ठीक है? या फिर यहाँ पे अम्ब्रेला अ, ठीक है, अम्ब्रेला है यूम्ब्रेला नहीं होता, अ तो इसलिए हमने यहाँ पे एन लगाया, लेकिन यहाँ पे जो वो य था, ये यूनिवर्सिटी वाला य हो गया, यहाँ पे यू में य था और वो यहाँ पे जो अम्ब्रेला है इसमें, उसमें आ है, अम्ब्रेला है, तो यहाँ पे क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है इसलिए हमने ए लगाया, और यहाँ पे जो यू है ये वोवल साउंड प्रोड्यूस कर रहा है इसलिए हमने इसके साथ एन लगाया। तो ये डिफरेंस समझ में आया एन और अ वाला? हम्म वोवल और कॉन्सोनेंट साउंड में डिफरेंस समझ में आया?
Yes ma'am.
क्या हुआ?
Yes ma'am.
ठीक है,
Yes ma'am आ गया।
Okay, just give me a minute. इसका मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगी तो कॉपी में, सबकी कॉपी में ये मेंशन होना चाहिए अब, ठीक है? ऐसा नहीं कि मैम ने पीडीएफ भेज दिया, हमने पढ़ लिया और भूल जाए, सब सब अपनी अपनी कॉपीज में लिख लेंगे ये। उसके बाद है some words begin with silent, ठीक है? बहुत सारे वर्ड्स होते हैं ना जो कुछ, जिसका फर्स्ट जो वर्ड होता है वो साइलेंट होता है, जैसे कि उसके पहले भी हम एन यूज कर सकते हैं, जैसे he is an honest man लिखा है, यहाँ पे ऑनेस्ट देखो वर्ड क्या है, एच, हॉनेस्ट, हा नहीं पढ़ते हैं हम इसे, ऑनेस्ट ऑ पढ़ते हैं, ऑ, ठीक है, ऑ से अमरूद वाला ऑ, तो इसलिए यहाँ पे ये ओ, ओ क्या है, सॉरी ओ ओखली वाला ओ है, वो क्या है, स्वर है, वोवल है, इसलिए हमने इसके पहले भी एन लगाया। He is an heir in the throne, ये इसे हायर नहीं पढ़ते, आयर पढ़ते, इसलिए हमने इससे पहले हमने एन लगाया। अब I met him an hour ago नहीं बोलते, आर एगो बोलते हैं, तो यहाँ आर क्या है, ओ, आ, तो इसलिए हमने इससे पहले भी एन लगाया ना कि ए लगाया।
ठीक है? तो बेसिकली ये है कि देखो सबके पहले एच साइलेंट है सब में और साउंड जो प्रोड्यूस हो रहा है इसे पढ़ते टाइम वो वोवल साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, इसलिए मैंने इसमें एन लगाया। तो वर्ड को प्रोनाउंस करके देखना बहुत जरूरी है हमारा इनडेफिनेट आर्टिकल ए और एन लगाने से पहले, क्योंकि जब तक तुम उसे पढ़ोगे नहीं तो तुमको समझ में नहीं आएगा कि क्या साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। हमें साउंड से मतलब है, ना कि वर्ड लिखा हुआ क्या है उससे मतलब है, ठीक है? तो साउंड पे टोटली डिपेंडेंट होगा हमारा ए और एन का यूसेज। अच्छा उसके बाद कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन की बात करें, जैसे कि बिग सिटी सिंगुलर है, किसी सिटी की बात करें और बेसिकली काउंटेबल है, ठीक है? तो वहां पे हम ए और एन दोनों यूज कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि हम ये प्रोनाउंसिएशन क्या है। जैसे यहाँ पे बिग बा की बात करें, बा हमारा व्यंजन है, ठीक है, बा हमारा कॉन्सोनेंट है, इसलिए हमने इससे पहले एन लगाया, अब सॉरी ए लगाया। यहाँ एनिमल ए, ए की बात करें, ए आई वाला ए जो क्या है, स्वर है, वोवल है हमारा, इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, एन लगाया। तो किसी भी काउंटेबल नाउन से पहले, सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले हम ए और एन दोनों लगा सकते हैं, डिपेंड करता है हमारा वर्ड क्या लिखा है, उसके प्रोनाउंसिएशन पे डिपेंड करेगा टोटली, ठीक है। किसी स्पेसिफिक ऑक्यूपेशन का नाम लिखा हो या किसी प्रोफेशन का नाम लिखा हो, वहां पे भी हम ए और एन दोनों, सॉरी ये एन लिखा हुआ है, ठीक है, ए और एन दोनों यूज कर सकते हैं, डिपेंड करता है हमारा प्रोनाउंसिएशन कैसा है। जैसे कि हमने लिखा इंजीनियर, ई वाला ई, इंग्लिश का, सॉरी हिंदी का ई वाला ई है ये, इसलिए हमने इससे पहले एन लगाया, ना कि ए इंजीनियर लगाया है। हमने ई देखकर इंजीनियर नहीं लगा, हमने प्रोनाउंस किया इंजीनियर, ठीक है। अब वैसे he is a pilot, pilot पा जो कि कॉन्सोनेंट है, तो इसलिए हमने इससे पहले अ लगाया, एन लगाना जरूरी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे लेक्चर I think and कर, एंड करते हैं। यहाँ तक जितना पढ़ाया समझ में आया?
हाँ मैम अब बहुत हो गया।
अब बहुत हो गया।
ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया, तो अब लेक्चर एंड करते हैं। I hope कि okay, thank you so much.
Thank you ma'am.
सब अपनी कॉपी में लिख लेना। अच्छा, किसी तौफिक बोल रहा है मैम मैंने लिख भी लिया है, चलो ठीक है, वेरी गुड।
हाँ।
जिसने नहीं लिखा
Bye
क्या हुआ, ठीक है, तो लेक्चर एंड करते हैं और पीडीएफ मैं अभी भेज दूंगी इसका। ओके ठीक, bye, thank you so much, bye everyone.
Bye
Bye ma'am.
bye bye bye.
Bye Bye.
Bye ma'am.
हाँ बाय।
Bye Taufik.